हेलो फ्रेंड, वेलकम है आप सभी का soniyakifamily vlog में। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, अपने घर में स्वस्थ होंगे। तो आज का दिन है संडे और संडे मॉर्निंग में मैं आप लोगों के साथ में व्लॉगिंग करना स्टार्ट कर चुकी हूँ। और मैं सबसे पहले आज पता है क्या कर रही हूँ, सुबह सुबह जो भी मतलब कल मैंने धो दिया था रजाई, अब ठंडी चली गई है ना, अब मतलब अब चादर से काम चल जाता है, इसलिए मैं रजाई धो के उसे सुखा के ना अब मैं उसे रखने वाली हूँ उसकी जगह पे। मैंने धो दिया है और धो के ना मैं कैसे रखती हूँ पता है, देखो एक रजाई मैंने निकाली ही नहीं थी, तो एक कवर आती है ना रजाई की चैन वाली, इसी कवर में मैं रखती हूँ। तो मैं वो देखो रजाई लेके आती हूँ, मैं मैं किस तरीके से स्टोर करके रखती हूँ। देखो इसको ना कि जैसे नेक्स्ट ईयर आप निकालो तो कोई स्मेल ना रहेगी। मैं इसे धो के कंफर्ट में एक बार लगा देती हूँ, जो कि इसमें खुशबू भी रहे, तो कंफर्ट वाली स्मेल भी रहेगी। और जो कपड़े की जो गोली आती है ना, मैं ये देखो मैं लेके आती हूँ, तो ये कपड़े की जो गोली होती है ना, मैं एक ऐसा एक पैकेट पूरा डीमार्ट से मैं ले आती हूँ और जहाँ जहाँ मुझे ज़रूरत होती है मैं वहाँ वहाँ रख डाल देती हूँ। तो ये देखो मैं यहाँ पे दो दो गोली डाल दूँगी। इसकी स्मेल बहुत अच्छी लगती है मुझे। अगर कपट में से कपड़े निकालो अलमारी में से या तो सूटकेस में से, तो इसकी स्मेल आती है बढ़िया, बहुत ही अच्छी खुशबू आती है, जिससे कि मतलब आपको कपड़ा तुरंत पहनने का मन करे। और काफ़ी टाइम अगर छः महीने साल भर से आप कपड़े रखे हो और फिर उसके बाद निकाल के आप पहनोगे ना, या तो इसी तरीके से मतलब आप बिस्तर भी निकाल के पहनोगे तो कैसा लगेगा। इसीलिए ये डाल के अगर ऐसा करके रखोगे ना, नए दूसरे साल भी आप अभी ठंडी में मैं निकाल के ओढ़ूँगी, मुझे धोने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी या ना धूप दिखाने की ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं सबसे पहले इसे रख दूँगी और रखने के बाद में मैं ये सुबह सुबह मैं सबसे पहले नहा धो के यहाँ पे अपने जो प्लांट्स में सब पानी डालूँगी। ये बॉटल मैंने इसमें मतलब छेद कर दिए हैं और होल करने के बाद में मैं इससे ही पानी डालती हूँ, जिससे कि पूरी पत्तियों पे पानी आती है। ये तुलसी जी का है, बोम्बो प्लांट है, मनी प्लांट है और पुदीना है। तो ये छोटी सी खिड़की में मैंने ये सब मतलब रखा हुआ है, इसे पानी देती हूँ, फिर भगवान की दिया बत्ती करती हूँ। और बच्चे मेरे सब बच्चे और मेरे हस्बैंड संडे के दिन में कोई सुबह लेट तक मॉर्निंग तक सोने वाले नहीं हैं, सब छः बजे उठ के ही सब चले गए हैं क्रिकेट खेलने के लिए। और यहाँ मैं कर रही हूँ दिया बत्ती भगवान जी का, मैं नहा के आ गई हूँ, तो मैं भगवान की बाद में अब नाश्ते की बारी आ गई है तो अब क्योंकि फिर टाइम हो रहा है, सब आ जाएंगे नाश्ते के टाइम पे। तो यहाँ मैंने चाय दूध रख दिया है, दोपहर के खाने की तैयारी भी, इसकी सब्ज़ी बनेगी और दाल वगैरह सब मैं रात को इसे मूंग और उड़द की दाल और चने की दाल तीनों मिक्स करके मैं इसका वड़ा बनाने वाली हूँ। मेंदू वड़ा चटनी नारियल की बनाऊँगी। तो ये देखिए दो बैचेस में मैंने इसे दाल को अलग कर दिया है, क्योंकि दाल को ना नमक डाल देते तो बहुत लूज़ हो जाता है ना। तो मैं बहुत ही सिंपल तरीके से इसे बनाती हूँ और बहुत अच्छे तरीके से बन भी जाता है। थोड़ा सेप यहाँ वहाँ हो जाता है तो चलता है, ठीक है, कोई बात नहीं। मैं ना इसे एक थोड़ा सा हाथ में पानी लगा लेती हूँ और यहाँ पे दूध चाय हो जाए तो मैं कढ़ाई रखूँ। और यहाँ मैं हाथ में थोड़ा पानी लगा के ना मैं इसे क्या करती हूँ, ये नमक हींग डाल के मैंने मिक्स कर दिया, लहसुन और मिर्ची मैंने इसमें पीस ही लिया था। इसे ऐसे हाथ से ले लेती हूँ और इसमें मैं एक होल बना लेती हूँ और इसे तेल में से छोड़ देती हूँ। तो देखिए इस तरीके से बहुत ही अच्छा ये बन जाता है, जो इसकी मशीन सब लेते हैं और बहुत ही मतलब कटोरी पे लगा के बनाते हैं जो मतलब बिगनर्स वगैरह होते हैं सीखने के टाइम पे। ये देखिए बहुत ही सबसे सिंपल तरीका मैं बता रही हूँ। इसे डायरेक्टली ऐसा पानी लगा के लो और जैसा शेप बनाना चाहो वैसा उस तरीके से शेप बन जाता है। तो मेरे ना पहले के दो तीन बैचेस बहुत अच्छे बन जाते हैं। जब मैं बनाते बनाते थक जाती हूँ ना तो लास्ट में मैं कैसे भी बना देती हूँ। पहले मैं दो तीन बैचेस बहुत अच्छे तरीके से बना देती हूँ। तो ये देखिए जितना भी तेल में आ जाता है मैं उतना बना देती हूँ। और यहाँ पे मैं चटनी, नारियल धनिया मिर्ची की चटनी बनाऊँगी और इस वड़ा के साथ में नाश्ते में देने के लिए। और देखो सब इतना बन भी गया है, चटनी भी तैयार है और ये वड़ा आधा बन चुका है और बच्चे को दिया है मैंने, बच्चे मेरे खा भी रहे हैं, आके नहा धो के बच्चे मेरे खाने भी लग गए हैं। और उसके बाद मैं क्या करूँगी पता है, आज मुझे ये करना था ना तो इसलिए मैंने बच्चों को भी नहलाया नहीं है। सब बच्चे ब्रश करके मुंह धो के खा रहे हैं और बच्चे वैसे आते तो नहा लेते तुरंत। आज मैं इसे ना ये ना कांदे का जूस निकालूंगी और उसके बालों में पूरा हेयर मास्क लगाऊंगी अपने दोनों बेटियों के, क्योंकि ना इन दोनों के बालों में ना ठंडियों में ना बहुत मतलब खुजली वगैरह हो जाती है।
हेलो दोस्तों, मम्मी ऑयल लगा रही है, वो भी ऑनियन जूस, यम्मी यम्मी जूस।
ये देखिए इसके स्काल्प में मैं आपको दिखाती हूँ, जैसे डेंड्रफ जैसा बन जाता है, एक परत बन जाती है डेंड्रफ जैसा, स्किन छोड़ने लग जाता है इसके बालों में।
सिद्धि यहाँ पे पेंटिंग करने वाली थी पर हुआ नहीं उससे। तो लो, और ये हमारे न्यू
तो ये लगाने से
नीचे कर एक पीयू
हाँ।
काफ़ी फ़ायदा मिलता है।
इसके सिर पे ला टकले में क्लोजअप कर।
मैंने बहुत सारा ऑयल चेंज करके देख लिया है।
थोड़ा नीचे कर।
तो ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ ना इसको ना, देखो एकदम वैसा वाइट वाइट इसे पपड़ी जैसी सी बन जाती है।
ये देखिए ये दिखा। बस दूर कर।
देखिए मैं क्लोज कैमरा से इसे दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे ना
छी
दूर कर दूर कर।
ऐसे मैं कॉटन के से कॉटन ले
हंसेंगे सब लोग ऐसे वीडियो पे।
अच्छा तेरे पे नहीं डालूँगी बस।
लेके ना उसमें डीप करके मैं पूरा रस इसमें मतलब जो भी जूस है ना कांदे का ऑनियन जूस जो बनाई हूँ तो उसमें ना थोड़ा सा नारियल तेल डाल के इसके पूरे बालों में
फिर इसके कमर पे नहीं डालूँगी। अपने में शॉर्ट्स डालूँगी।
ये क्या था मम्मी जो मैंने दिखाया?
लगा के दो घंटे रख के फिर इसका हेयर वॉश करा देती हूँ मैं।
क्या था?
और यहाँ पे इन लोग खा पी के ना देखो वहाँ पे साइड में कितना पसारा फैला दिया है।
ऐसा पफड़ी है?
इन लोग ड्राइंग बनाएंगी और मैं फिर अपना घर का काम जो भी रहेगा वो सब करूँगी।
आपको ये सब दिखाने मिलता क्या है मम्मी? आपको क्या मिलता है ये सब?
ए बंद कर दे रहने दे मत निकाल बंद कर रहने दे।
कपड़े वगैरह मैंने सुबह ही धो दिए थे, खाना भी बना लिया, नाश्ता भी हो गया है। और ये इवनिंग से मैंने व्लॉग करना स्टार्ट किया है। इवनिंग में मैं संडे का दिन था ना, तो शाम को मेरे हस्बैंड मेरे बच्चों के साथ में मम्मी से मिलने आई हूँ। तो ये रही मेरी मम्मी और मेरे हस्बैंड और मेरा भाई। इन लोग वहाँ पे गई थी तो खाना वाना भी भाभी ने खिलाने लग गई थी।
बाबू यहाँ देखा।
तो ये मेरी भाभी है, मैं भाभी से भी मिलाती हूँ। आप लोगों ने पहले ब्लॉग में तो देखे ही होंगे। मेरी भाभी गरम गरम पूड़ियाँ निकाल रही हैं। और भाभी के घर पे जाते हैं तो भाभी रात का खाना वाना खिला के ही भेजी थी। और मेरे भाई ने मुझे क्या दिया मैं आप लोगों के साथ में दिखाती हूँ। मैं घर पे आ गई थी तो आप लोगों के साथ में ये वहाँ पे तो नहीं दिखा पाई थी, ज़्यादा व्लॉगिंग मेरे भाई को पसंद नहीं है। तो ये देखिए मैंने एक नाइट शूट मेरे भाई ने दिया है। तो आप लोगों तो आप लोगों को व्लॉग अच्छा लगा हो ना तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलती हूँ आप लोगों को नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye.